नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। अमेरिका में हुई हिंसक झड़पों से पूरी दुनिया चौंक गई है। हमले या हिंसा पहले भी अमेरिकी कैपिटल परिसर में हुए हैं, लेकिन इस तरह की हिंसा पहले कभी नहीं देखी गई। 220 सालों में इस इमारत पर गोलीबारी भी हुई, बम भी फोड़े गए, लेकिन इतनी भारी मात्रा में हल्ला मचाती भीड़, संसद के खंभों पर चढ़ती, हिंसा मचाती भीड़ का ये कृत्य हैरान कर देने वाला है। अमेरिका में कैपिटल परिसर के बाहर ट्रंप समर्थकों और पुलिस के बीच हिंसक झड़प हुई, जिसके बाद परिसर को लॉकडाउन कर दिया गया। 220 सालों में ऐसा पहली बार देखा गया जब हिंसक भीड़ ने हमलावर का रूप ले लिया। इससे पहले अमेरिकी कैपिटल में और भी कई हिंसक झड़पें देखी गईं। इससे पहले हमलों की बात करें तो साल 1812 में युद्ध में ब्रिटिश सेना ने इसे जलाने की कोशिश की थी, जिसमें आक्रमणकारियों ने पहले इस इमारत को लूटा और फिर दक्षिणी और उत्तरी हिस्सों में आग लगा दी। बाद में कांग्रेस की लाइब्रेरी को अस्त व्यस्त कर दिया। अमेरिका में ट्रंप समर्थकों और पुलिस के बीच हुई हिंसक झड़प के बाद एक महिला की जान भी चली गई। संसद के इस सत्र में नवनिर्वाचित राष्ट्रपति Joe Biden की जीत को प्रमाणित किया जाना था, लेकिन ट्रंप अपनी बात पर अड़े रहे। चुनाव में धांधली हुई है और वो लगातार अपने जीत के दावे करते रहे। हिंसा शुरू होने के बाद कैपिटल के भीतर यह घोषणा की गई कि बाहरी सुरक्षा खतरे के कारण कोई व्यक्ति कैपिटल परिसर के बाहर या उसके भीतर नहीं जा सकता। जब नवनिर्वाचित राष्ट्रपति Joe Biden की जीत को प्रमाणित करने के लिए संसद के संयुक्त सत्र के लिए कैपिटल के भीतर बैठे थे, तभी यूएस कैपिटल पुलिस ने इसके भीतर सुरक्षा के उल्लंघन की घोषणा की। कैपिटल के बाहर पुलिस और ट्रंप समर्थकों के बीच झड़प हुई। प्रदर्शनकारियों ने कैपिटल की सीढ़ियों के नीचे लगे बैरिकेड्स को तोड़ दिया। कैपिटल पुलिस ने बताया कि इलाके में एक संदिग्ध पैकेट भी मिला है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने संसद का संयुक्त सत्र शुरू होने से ठीक पहले कहा था कि वह चुनाव में हार को स्वीकार नहीं करेंगे। उन्होंने आरोप लगाया कि इसमें धांधली हुई है और यह धांधली उनके डेमोक्रेटिक प्रतिद्वंदी Joe Biden के लिए की गई, जो नवनिर्वाचित राष्ट्रपति हैं। ट्रंप समर्थकों के हिंसक होने के बाद नेशनल गार्ड को एक्शन लेना पड़ा। अमेरिका में हो रही खूनी झड़पों के बीच सोशल मीडिया की दिग्गज कंपनियां ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम ने अपने अपने प्लेटफॉर्म पर ट्रंप के अकाउंट को बंद कर दिया है। ट्विटर ने ट्रंप के अकाउंट को 12 घंटे के लिए ब्लॉक कर दिया है। साथ ही चेतावनी दी है कि अगर भविष्य में ट्रंप ने नियमों का उल्लंघन किया तो उनके अकाउंट को स्थायी रूप से ब्लॉक कर दिया जाएगा। ट्विटर ने ट्रंप से ये तीन ट्वीट भी डिलीट करने को कहा, जिनमें हिंसा का मुख्य कारण बताया जा रहा है। अमेरिका में हो रहे हंगामे के बीच ट्विटर के बाद फेसबुक और यूट्यूब ने भी ट्रंप के उन वीडियोस को हटा दिया है जिसमें वे अपने समर्थकों को संबोधित कर रहे थे।
ट्रंप ने हिंसा के दौरान ही अपने समर्थकों से अमेरिका को बचाने की अपील और राष्ट्रपति चुनाव में धांधली होने की बात की थी। फेसबुक और उनका मालिकाना हक वाले इंस्टाग्राम पर भी ट्रंप के पेजों को अगले 24 घंटे के लिए ब्लॉक कर दिया गया है। फेसबुक की ओर से कहा गया है कि यह आपात स्थिति है, हम ट्रंप के वीडियो को प्लेटफॉर्म से हटाने सहित कई उच्च कदम उठा रहे हैं। फेसबुक के उपाध्यक्ष ने बुधवार को कहा, वीडियो को हटा दिया गया है क्योंकि इससे हिंसा और भड़केगी। इस घटनाक्रम पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि मैं हिंसा की खबरें देखकर परेशान हूं। प्रधानमंत्री ने गुरुवार को सुबह ट्वीट किया, वाशिंगटन डीसी में दंगों और हिंसा के बारे में समाचार देखने के बाद परेशान हूं। सत्ता का व्यवस्थित और शांतिपूर्ण हस्तांतरण जारी रहना चाहिए। लोकतांत्रिक प्रक्रिया को गैरकानूनी विरोध प्रदर्शन के माध्यम से प्रभावित नहीं होने दिया जा सकता है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। जुड़े रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।